आदरणीय सुरेश भैया के लिए जोरदार तालियां बजाएं।
बोले भारत माता की। थोड़ा बुलंदी के साथ, युवा जोश के साथ। <clears throat> युवा लोगों के पास जोश बहुत होता है लेकिन होश कम होता है। क्या होगा, मन कर रहा तारों की चापाकल में कूद जाइए, कूदने के बाद क्या होगा ये पता नहीं है। इसलिए होली से अपनी बात शुरू करें। <clears throat> राष्ट्र कवि दिनकर कहते हैं, कहते हैं फागुन का रंग बिखरने दो, प्रकृति का रूप निखरने दो। अब फागुन का रंग आया है, प्रकृति दुल्हन की तरह सजी हुई है। होली चार उसमें इंग्लिश का है, H O L I, Holi. H for hate मतलब घृणा, ओ फॉर आउट, अपने जीवन से घृणा को, निगेटिविटी को आउट करें। जो बुराई हमको बर्बाद कर रहा है उसको अपने जिंदगी से बाहर करें, घृणा को बाहर। H hate, O for out, L for love, I for in. Love अर्थात प्यार को अपने अंदर, संस्कार को अपने अंदर धारण करें, अच्छाई को अपने अंदर धारण करें। प्रकृति क्या किया, हेट जो पुराने पत्ते थे उसको तोड़कर गिरा दिया अपने से, और उसमें फिर से नई पत्ती नई कोपलें आ गया, अपने आप को सजा रहा है। ये बसंत काल जब जवानी पर छाता है तो समाज में परिवर्तन का प्यार बहता है। आज भी अपने आप को इस होली के रंग से अपने को अंदर रंग लें, अंदर रंगने की जरूरत है। ये रंग तो एक दो दिन में छूट जाएगा, लेकिन जब अंदर से अपने आप को रंग लेता है तो लागी ऐसी लगन मीरा हो गई मगन, अब तो गली गली हरि गुण गाने लगी, महलों में पली वो बन के जोगन चली। मुगलों के जमाने में मीराबाई भक्ति के धारा में एक क्रांतिकारी नारी की चेतना का नाम था, जिनके शरीर को आप लोग इतिहास में इन विषयों को गायब किया गया है। मीराबाई मथुरा भगवान कृष्ण के विग्रह में सशरीर, उनका शरीर जो बॉडी होता है, लोग हम लोग के यहाँ मरने के बाद जलाया जाता है, लेकिन मीराबाई, संत कबीर, चैतन्य महाप्रभु मुगलों के जमाने के ऐसे संत थे, ऐसा उन्होंने होली अपने जीवन में धारण किया कि सशरीर अपने मूर्ति और विग्रह से जाकर एकाकार हो गया। उनके शरीर को न जलाया गया न गाड़ा गया। मित्रों, ये लगन जब अंदर से होती है तो ऐसा तूफान खड़ा होता है। इसलिए होली के पर्व पर हम लोग एक छोटी सी कहानी जानते हैं कि एक प्रहलाद था, उनकी जो फुआ या बहन जो होगी होलिका, उनका नाम था, और उनके पिताजी का नाम था हिरण्यकश्यपु। यहाँ से होली की कथा प्रारंभ होती है भारतीय संस्कृति के अनुसार। और उन्होंने वरदान ले लिया था, हम दिन में मरे न रात में, आदमी मार सके न जानवर, गोली से मरे न राइफल से, तीर धनुष से मरे न गदा से। अब बड़ा फेरा है, वो अपने आप को अजर अविनाशी समझने लगा। आज भी हम लोग को चंद जीवन मिला है, लेकिन उसी नर्स हिरण्यकश्यपु की तरह समाज में आतंक फैलाते हैं। पता नहीं, हमको सोचते नहीं कि हमको मरना है। और ऐसा वो संकल्प लिया तो कहते हैं ईश्वर तो उसका नाम है जो हर ताले का चाबी रखता, हर चाबी का ताला बड़ा ही निराला व नीली छतरी वाला। जैसी बीमारी वैसा इलाज लेकर आते हैं, उस शक्ति का नाम परमात्मा है। तो भगवान कहते हैं नर सिंह के रूप में आए, क्योंकि आदमी मारेगा जानवर तो उसका संधि विच्छेद करें, नर जोड़ सिंह, आधा आदमी आधा बाघ। दिन में मरे शाम के समय में, बाहर मरे भीतर नहीं तो दरवाजे पर, अस्त्र से मरण शस्त्र से नाखून से। और कहते हैं हिरण्यकश्यप का पेट फट गया। अब यह तत्व दर्शन जो समझाना है हमको, प्रहलाद कौन है, होलिका कौन है, हिरण्यकश्यप कौन है और नरसिंह कौन है। हे युवाओं, आज अपने आप को प्रहलाद अर्थात सात्विकता का प्रतीक है, युवा पीढ़ी का प्रतीक है, होलिका समाज की अश्लीलता का प्रतीक है, वो शूर्पणखा का प्रतीक है। हजारीबाग आते बड़े मजे से, पापा कहते हैं बेटा नाम करेगा, क्या पता है कोर्रा में जाके बदनाम करेगा, होलिका के चक्कर में पड़ जाएगा। होलिका मतलब वो शूर्पणखा, शूर्पणखा को देखे ना, आ गई थी राम लक्ष्मण के पास, बोला हमसे विवाह कर लो, I love you. भगवान राम का हमारे पास तो हम लेके आए हैं, लक्ष्मण जी के पास नहीं, चले जाइए वहां पे। और लक्ष्मण जी के पास पहुंच गई, लक्ष्मण जी आग बबूला हो गए, बोला ठीक है मैं लव करता हूं आपसे, और वो गंदगी का नाक ही उन्होंने काट डाला। शूर्पणखा उसी तरीके से आज समाज में बहुत सारे, ये नहीं कि केवल लड़कों की गलती है, यहाँ शूर्पणखा भी घूम रही है हजारीबाग में। आपके यौवन को, आपकी जवानी को होलिका की तरीके से, आपके बुद्धि को, आपके विवेक को, आपके धन को, पैकेट के मनी को, आपके स्वास्थ्य को बर्बाद कर देगी, जला देगी। और फिर उनको जब दूसरा प्रहलाद मिलेगा तो फिर कहेगा I love you. आपके पास तो सब खत्म हो गया, अब हजारीबाग से कैसे लौटेंगे? कुछ नहीं रहेगा हाथ में, जीरो बटा जीरो। जो लेकर आए थे स्वास्थ्य, जो माँ हमको दूध पिलाकर भेजी थी, जो हमको एक नौजवान लेकर के घर से लौटे थे, इधर से क्या लेकर जाएंगे? इसलिए होलिका से अपने को प्रहलाद जैसा जीवन शुद्ध बुद्ध चैतन्य बनाना है। अश्लीलता, होलिका वो नशा का प्रतीक है, होलिका वो पोर्न वीडियो का प्रतीक है, होलिका वो अश्लीलता का प्रतीक है, गंदगी का प्रतीक है, बुराई का प्रतीक है। उस होलिका से अपने आप को बचाना ये प्रहलाद का प्रतीक है। प्रहलाद अपने जीवन को बचाएं। कहते हैं घनघोर आंधियों में हमके अंदर प्रहलाद की तरह साहस हो, पहाड़ से गिराया जाए, चाहे मुश्किल जितना भी आए, लेकिन मुश्किलों में ना जो घबराए उसे प्रहलाद कहते हैं। इसलिए आज होलिका के पर्व पर हम अपने जीवन को प्रहलाद की तरह शुद्ध बुद्ध चैतन्य बनाएं, बुराई से बचाएं। हिरण्यकश्यप समाज का वो नशा का राक्षस है जो आज युवाओं को पूरी तरीके से अपने आगोश में ले रहा है। बहुत सारे हजारीबाग के युवा लोग भी जाते हैं, बोले आज बुरा ना मानो होली है, एक दिन दो पैग ले लो यार, फिर जा कर के देखा जाएगा। ये तो बोल अनादिकाल से चला रहा है, कब से बोल चला रहा है? ये तो बोल भगवान राम के जमाने से चला रहा है। तो भगवान राम के जमाने से सोमरस चला रहा है भाई, ये आपका तर्क है, लेकिन आप लोगों को बताए थे ना कि शराब को क्या कहते हैं, शत प्रतिशत राक्षस बना देने वाला, स रायकार और ब तालब स शत प्रतिशत हंड्रेड परसेंट, र से राक्षस और ब से बना देने वाला। शराब का दूसरा नाम है दारू। दा प्रतीक दाव पर अपने रूह को लगा देने वाला, अपनी इज्जत को बर्बाद कर देने वाला। अच्छे अच्छे लोगों की बुद्धि बिगड़ जाती है शराब पीने से। इसका नाम तीसरा नाम है क्या, मदिरा। म प्रतीक है मरघट का, दी दिखाने वाला, र से रास्ता, मरघट का रास्ता जो हमको दिखाता है। शराब को इंग्लिश में कहते हैं वाइन। डब्ल्यू फॉर विट्सम अर्थात ज्ञान, I for हमारा इंटेलिजेंस, हमारा जो ये है, और नेचर अर्थात हमारा गुण जो है, ई फॉर इंड, जो हमारा ज्ञान है, जो हमारे अंदर का गुण है, वो क्या करेगा, वाइन पूरी तरीके से समाप्त कर देगा। इसलिए अपने जीवन में अच्छाइयों को साइन करें। ये हिरण्यकश्यपु समाज का उस राक्षस का प्रतीक है जो हर युवा के करियर का वो लाइफ जो आपका है पढ़ाई का वो बर्बाद हो जाएगा, पेट फटने का उसी का प्रतीक है। इसलिए आज होली किस तरीके से मनाएं, एक शुभ संकल्प के साथ। नर सिंह, हम नर हैं लेकिन हम ऋषियों के संतान हैं। एक छोटी सी कथा गुरुदेव ने लिखा कि एक जंगल में एक शिकारी गया था, जंगल में शिकारी करने गया तो उसमें क्या है कि हिरन को मारा। उसमें देखा एक बाघ का शावक था उस जगह पे, शेरनी कहीं चरने गई होगी, तो वो शावक को क्या किया, छोटा बिल्ली के बच्चा जैसा थी, वो प्यारा लगा, वो शिकारी घर लेकर चलाया और घर ले जाकर के क्या किया, बकरी का जो भेड़ का जो बाड़ा था उसमें रख दिया, छोटा था। बकरी के झुंड के साथ वो शेर का बच्चा बढ़ने लगा और बढ़ते बढ़ते वो तो अपना जो प्रकृति था उसके अनुसार शेर जैसा होने लगा। रोज जंगल बकरी के साथ भेड़ के साथ चरने जाया करता था। एक दिन जंगल में जंगली शेर वो इंतजार में था कि बकरी भेड़ आएगा तो हम अपना आहार बनाएंगे। तो देखा रे बकरी के झुंड में कोई हमारे प्रजाति का, हमारे स्वजाति का आदमी है, यहाँ चर रहा है, घास खा रहा है, ये तो लगता है बाघ है। और वो बकरी के बच्चों, भेड़ के बच्चे को नहीं पकड़ के अपने वो जो गांव में किसान के घर में, बहेलिया के घर में पला बढ़ा था, उस बाघ को पकड़ लिया। वो भी वो बकरी की तरह मिमियाने लगा, मिमियाने लगा, भागने की कोशिश करने लगा, डरने लगा बकरी के, जो बकरी के संगत में रहता था। तो अंत में हम लोग भी कौन संगत में रहते हैं, बोला कौन लॉज में रहते हैं भैया, बोला यहीं वो कोर्रा चौक वाला लॉज में। कोर्रा चौक वाला लॉज में क्या करते हैं, बोला लॉज में बड़ा मौज है, एकदम बड़ा मौज है, रात के बारह बजे तक पूरा मन से है सो एंड्रॉयड मोबाइल से अपना नाता जोड़ के रखें। भाई ये नरसिंह, तब वो पकड़ा और पकड़ करके कहते हैं कुआं के पास ले गया और कुआं में परछाई दिखाया, पानी में देखते हैं चेहरा दिख जाता है, बोला देखो हमारा चेहरा और तुम्हारा चेहरा मिल रहा है। और फिर दहाड़ लगा, उसको ट्रेनिंग दिया तो अपने आप को पहचान सका कि हम शेर का संतान है। तो नर सिंह के रूप में भगवान का मतलब नर जोड़ सिंह, हम सभी मनुष्य हैं लेकिन अपनी वीरता को जगाना पड़ेगा, अपने साहस को जगाना पड़ेगा। हमारे अंदर एबिलिटी है शेर की तरह बारह हाथ छड़पने का, हमारे अंदर सिंह की तरीके से, हमारे यहाँ अशोक स्तंभ में कितने शेर हैं, चार शेर। ये चार शेर क्या है? ये गायत्री मंत्र का चार पिलर है। ये कहते हैं गाड़ी के चार चक्के की तरीके से है, घर के चार पिलर की तरीके से है। जीवन में चार शेर जो अशोक स्तंभ का है, ये चार समझदारी, दूसरा ईमानदारी, तीसरा जिम्मेवारी और चौथा बहादुरी। समझदारी कहाँ चली गई आज होली के नाम पर? बुरा ना मानो होली है, कीचड़ लगा दो, माँ बहनों की इज्जत हर लो, जो जी चाहे सो तुम कर लो, बीड़ी पी लो, दारू पी लो, क्या इसी का नाम समझदारी है? इसलिए गुरुदेव ने कहा कि हम ईमानदार बनने से पहले समझदार बने। समझदार कि हमको बायां चलना चाहिए, हमारा क्या है तौर तरीका जीवन का, हमारा रूटीन कैसा हो, समझदारी। दूसरा ईमानदारी। ईमानदार जीवन कहते हैं कि सत्यमेव जयते, वो उस प्रतीक का है, वह एक रूहानी ताकत का प्रतीक बन जाता है। सत्य के सामने हजार हाथियों का बल वाले को भी पराजित होना पड़ता है, इतिहास साक्षी है। तीसरा जिम्मेवारी, हम जिम्मेवारी वहन करें, हम विद्यार्थी हैं तो विद्यार्थी का क्या गुण होना चाहिए उसको निर्वहन करेंगे। तो अभी चार भाई का पिट्टी निकला है, कल जो एग्जाम होगा, अब तो ये कोरोना का संकट भी समाप्त और बहुत एनटीपीसी बहुत सारे वैकेंसी निकलने वाले हैं। यदि आप अच्छा बनाकर रखेंगे बी एंड मेक, तो आप प्रहलाद की तरीके से उस बुराइयों से बचाने की जरूरत है, फिर ये बुरे संगति आपका कुछ बिगाड़ नहीं पाएगा। बोलिए भारत माता की। तो होली पर्व हम इस तरह मनाएं, यह शुभ संदेश के साथ अपने जीवन को अश्लीलता, गंदे गाने, फूहड़ गीत, इनसे दूर रहो मेरे मित्र। अब होली में क्या है, हमारे पास गीत संगीत की कमी थी क्या? अभी हम लोग के भैया अमन जी आए हैं गायत्री शक्तिपीठ से, बगल में इनका घर है, बहुत पुराने, इनके यहाँ व्यसन मुक्ति रथ लेकर आए थे कभी शांति कुंज के द्वारा कॉलेजों में, उसमें हम लोग भाषण दे रहे थे, उसी समय इनसे मुलाकात हमारी हुई थी शायद पहली बार। और तब से ये तो भाई हम होली पर्व इस तरह मनाएं, अश्लीलता और फूहड़पन को, नशा को दूर भगाएं, इस समाज में संदेश लेकर के जाएं। और अभी तक यदि आप लोगों ने यहाँ जो आज का होली पर्व हम लोग मनाएंगे, आपस में होली खेलेंगे, यूट्यूब में डाला जाएगा, तो अभी तक यदि आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए pyp Jharkhand को, तो आज अपने मोबाइल में अवश्य सब्सक्राइब कर लें। और जो वीडियो होगा वो अच्छी होली का प्रेरणाप्रद तरीका हम कैसे मनाएं उसको शेयर कीजिएगा दस मित्रों के पास, तो एक शुभ संदेश जाएगा, आपको भी लोग देखेंगे और जन जन तक भी जाएगा कि होली को इस तरह भी हम मना सकते हैं। आइए इस सब संकल्प के साथ होली पर्व के हार्दिक शुभकामनाएं देते हुए अपनी बात को समाप्त करें। ज़्यादा भाषण नहीं देंगे आज, बल्कि हम लोग सब मिलकर होली मनाएंगे और कार्यक्रम को समाप्त करेंगे।